Hello guys, welcome back to my YouTube channel trading with Priyanka Kashyap. I hope आज आपने finnifty में ट्रेड करके अपने काफ़ी सारा प्रॉफिट कमाया होगा, क्योंकि कल की वीडियो में जो हमने आपको लेवल्स बताए थे आज मार्केट ने एग्जैक्ट उन्हीं लेवल्स की ही रिस्पेक्ट की है और उन्हीं के अकॉर्डिंग ही मार्केट ने आज हमें प्रॉफिट कमाने का काफ़ी सारा मौका मिला है। तो ये अभी हम आपको अपनी वीडियो में बताएंगे अभी भी आज मार्केट में आप किस तरीके से ट्रेड कर सकते थे, क्योंकि अपनी वीडियो का हमारा जो उद्देश्य होता है वो हम आपका टेक्निकल एनालिसिस सिखाने का है, ताकि आप सीख सकें और ख़ुद देख सकें कि मार्केट में आपको किस तरीके से ट्रेड लेनी होती है, यानी जो लेवल्स हम आपको बताते हैं रजिस्टेंस के और सपोर्ट के, उनके बेसिस पर आपको किस तरीके से ट्रेड लेनी होती है, जो आपको नेक्स्ट डे ट्रेड लेने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं अपनी वीडियो की और देखते हैं कि आज मार्केट में क्या हमारा मूवमेंट हुआ था। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि मार्केट में आज क्या मूव था। सबसे पहले अगर हम इस पैटर्न की बात करें तो ये हमारा एक ट्रायंगल पैटर्न यहाँ पर आज फॉर्म हुआ है थर्टी मिनट में। तो आप देख सकते हैं कि अगर कल को मार्केट इस ट्रेंड लाइन के यानी इस ट्रायंगल पैटर्न के अगर अप साइड मार्केट निकलती है और यहाँ पे इसी ट्रेंड लाइन को दोबारा से रिटे, रिटेस्ट करती है, यानी हमारा यहाँ से एक प्राइस एक्शन हमारा यहाँ से बनता है, तो हमें फिर से कॉल साइड एंट्री बनाकर चलनी है। इसी तरीके से ही अगर मार्केट हमारी गैप डाउन ओपनिंग होती है या फ्लैट ओपन होती है या इस ट्रेंड इस ट्रायंगल के बीच में हमारी finnifty हमारी ओपन होती है, तो उसके डाउन साइड अगर ब्रेक होगा then हमें फिर से एक प्राइस एक्शन को हमें देखना है, यानी वापस से मार्केट इस लेवल को रिटेस्ट करे, इस ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट करे, then हमें अपनी फिर से अपनी पुट साइड एंट्री को बनाकर चलना है। तो आप ये अपना जो ट्रायंगल पैटर्न है ये अपने चार्ट पर आप ड्रॉ कर लीजिएगा, जो आपके लिए कल को ट्रेड लेने में मॉर्निंग में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल करेगा। तो आज की मार्केट का सबसे पहले ओवरव्यू ले लेते हैं कि आज मार्केट ने किस तरीके से ट्रेड किया है। हमारा आज का 15 मिनट का चार्ट है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्केट ने जो आज हमारी ओपनिंग दी थी वो थोड़ी सी हम मार्केट ने हमारी गैप अप ओपनिंग दी थी। ये हमारा 15 मिनट का चार्ट है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमने आपको कल को रजिस्टेंस के लिए लेवल बताया था, यानी 18,900 का, मार्केट ने आज ऑलमोस्ट वहीं पर हमारा रजिस्टेंस लिया है, यानी 18,900 के लेवल के पास। इसके अप साइड मार्केट हमारी नहीं गई थी आज। और उसके बाद अगर मार्केट में यहाँ पर देखें तो 18,851 पर इस लेवल पर मार्केट ने आज कितनी ज़्यादा इस लेवल की रिस्पेक्ट की है। अगेन एंड अगेन मार्केट इसी लेवल को ही सपोर्ट और रजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रही थी। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने आपको ये बता दिया था कि यानी जो हमारा ये एक डिमांड जोन बना हुआ था, यानी कल के हाई से लेकर, यानी ये हमारा कल का हाई था, हमने आपको इस स्ट्रेटजी के बारे में बताया हुआ है कि अगर मार्केट अपने प्रीवियस डे के हाई से अपसाइड रहती है तो वो हमारे लिए एक डिमांड जोन बन जाता है और वहीं से हमें एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलती है। तो इसके बेसिस पर हमने आज अपनी कॉल साइड एंट्री बनाई थी, यानी यहाँ पर जो ये हमारा बुलिश हैरामी पैटर्न बना था इसके बेसिस पर हमने आज एक अपनी कॉल साइड एंट्री यहाँ पर बनाई थी। और यहाँ पर आप अगर आप देखें तो यहाँ पर हमारा ये बियरिश हैरेमी पैटर्न हमारा यहाँ पर बना था, तो यहाँ से हमारी एक पुट साइड एंट्री बनती थी। तो हमने भी इसी तरीके से आज यहाँ पर ट्रेड लिया था। और यहाँ पर भी अगर आप देखें तो यानी जो हमारा ये मॉर्निंग से ही डिमांड जोन बना हुआ था, आप यहाँ पर देख सकते हैं 18,825 के लेवल पर मार्केट में ये लेवल हमारे लिए कितना ज़्यादा वर्क कर रहा था, क्योंकि इसी लेवल पर से ही मार्केट ने यहाँ पर पहले बाइंग दिखाई थी और इसी लेवल पर ही जब अगेन मार्केट यहाँ से आई तो मार्केट में हमें एक बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न देखने को मिला। तो यहाँ से भी आप अपने स्मॉल प्रॉफिट कैप्चर कर सकते थे। तो ये आज की हमारी यहाँ पर ट्रेड थी। तो उसके बाद जो ये नेक्स्ट ट्रेड हमने जो ये ली थी, पुट साइड एंट्री हमने जो ये ली थी, ये हमारा यहाँ पर बना हुआ था एम पैटर्न। और इस पैटर्न के बारे में हमने आपको अपने telegram channel पर अपडेट कर दिया था कि मार्केट में ये एम पैटर्न हमारा बना हुआ है। तो आप इसके जब नेक लाइन यहाँ से ब्रेक होगी तो आप अपनी पुट साइड एंट्री को लेकर चल सकते हैं। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि फिर मार्केट हमारी कितनी ज़्यादा डाउन साइड आई है, यानी 130 पॉइंट मार्केट यहाँ से डाउन साइड आई थी और अगेन मार्केट ने वहीं सपोर्ट लिया जो कि हमने आपको कल को लेवल बताया था, यानी सपोर्ट के लिए हमने आपको जो 18,724 का लेवल हमने आपको बताया था, मार्केट ने वहीं पर ही सपोर्ट लिया है। और लास्ट मार्केट के आवर्स के दौरान मार्केट यहाँ पर हमारी काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेट रही, आप इसको देख ही सकते हैं। तो ये आज की मार्केट का हमारा व्यू था। और आप यहाँ पर दे हमने आपको ये चीज़ पहले भी बताई हुई है कि जब मार्केट आवर्स के दौरान हमारी काफ़ी ज़्यादा किसी लेवल पर मार्केट बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस लेती है या सपोर्ट लेती है तो वो भी हमारे लिए एक इम्पोर्टेंट लेवल बन जाता है। और इसके बारे में भी हमने आपको अपने telegram channel पर अपडेट कर दिया था। आप यहाँ से देख सकते हैं कि जब जब मार्केट इस लेवल के पास यहाँ पर आ रही थी तो हमें एक सेलिंग यहाँ से नज़र आ रही थी। तो इसी के बेसिस पर, यानी इसी को ही हमने अपना रेजिस्टेंस शो करके यहाँ से एम पैटर्न के बेसिस पर हमने अपनी एंट्री को लिया था। तो आप भी यहाँ पर इस एंट्री को ले सकते हैं। और हमने आपको यहाँ पर मॉर्निंग में ही बता दिया था कि 18,880 का लेवल अगर ब्रेक हुआ देन मार्केट में हमारी यहाँ पर कॉल साइड एंट्री बनेगी। अगर 18,800 का लेवल अगर ब्रेक हुआ तो यहाँ से हमारी पुट साइड एंट्री बनेगी। ये दोनों के दोनों लेवल्स हमने आज आपको अपडेट कर दिए थे मार्केट में। और आप यहाँ से देख सकते हैं कि जब इस लेवल का ब्रेक हुआ तो मार्केट में हमारी कितनी ज़्यादा सेलिंग आई है और इसके लेवल के ऊपर तो हमारी कोई भी कैंडल यहाँ पर सस्टेन नहीं थी। तो यानी हमारी मार्केट का जो व्यू था वो हमें यहाँ से नेगेटिव नज़र आ रहा था, क्योंकि मार्केट ने बार बार इसी लेवल की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट की थी 18,080 की। तो ये हमारे लिए आज के सबसे ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट चार्ट था और आज इस तरीके से आपको यहाँ पर अपनी ट्रेड को लेकर चलना था। और फाइव मिनट के हिसाब से भी अगर यहाँ पर देखें तो हमारा यहाँ पर ये पैटर्न बना हुआ था, हैमर पैटर्न, जिसके बेसिस पर आप अपनी कॉल साइड एंट्री को लेकर चल सकते थे। अब देखते हैं कि थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम पर हमारा क्या बना हुआ था। तो थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम के हिसाब से भी हमने आपको यहाँ पर अपडेट किया था कि मार्केट हमारी जो है सिर्फ हमारी यहाँ पर 50 पॉइंट्स के बीच में कंसोलिडेट है। आप यहाँ देख सकते हैं जो हमारे लिए ये लेवल था 18,880 से लेकर यहाँ पर सॉरी 18,880 के लेवल से लेकर यहाँ पर मार्केट हमारी कंसोलिडेट थी 18,850 के लेवल के बीच में। यानी सिर्फ ये हमारे जो पॉइंट्स थे ये हमारे 30 पॉइंट्स थे। इन लेवल्स के बीच में मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट थी और हमने आपको ये अपने चैनल पर अपडेट कर दिया था कि अगर इस लेवल का, इस कंसोलिडेशन का यहाँ से ब्रेक होगा जिस भी साइड, तो आपकी वहीं से एंट्री बनेगी। तो इसके बेसिस पर भी आप अपनी यहाँ से ट्रेड को लेकर चल सकते थे। और 18,800 का लेवल तो हमने आपको बता दिया था। अगर इसके बाद भी अगर आपने यहाँ पर एंट्री ले ली होगी तो आपको यहीं से भी आपको 80 पॉइंट्स डाउन साइड मिले होंगे। और लेकिन हमने तो आपको मॉर्निंग यहीं पर ही बता दिया था कि जब इस कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट होगा तो आप अपनी पुट साइड एंट्री बनाकर चल सकते हैं। तो I hope आपने आज इस तरीके से मार्केट में ट्रेड लिया होगा। चलिए फिर अब ये जानते हैं कि कल के लिए हमारे वो कौन से लेवल्स होंगे जो रेजिस्टेंस और सपोर्ट की तरह वर्क करेंगे।
telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मार्केट आवर्स के दौरान जो भी कैंडलस्टिक पैटर्न, चार्ट पैटर्न्स या ट्रेंड लाइन जो कुछ भी फॉर्म होता है वो हम आपको अपने telegram channel पर अपडेट कर सक कर देते हैं। वहाँ से भी आप अपनी टेक्निकल एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आज मॉर्निंग में ही हमने आपको बता दिया था कि banknifty में जो है वो ओपन हाई सेम है। अगर इसका हाई ब्रेक हुआ then आपको कॉल साइड एंट्री बनेगी। आपको बता दिया था कि इसके बाद बुलिश मूवमेंट आएगा। और उसके बाद हमने आपको बताया था कि nifty ने अपनी फर्स्ट फाइव मिनट की कैंडल के लो को ब्रेक कर दिया है। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ से मार्केट हमारी सिक्सटी पॉइंट डाउन गई है, क्योंकि कल की वीडियो में हमने आपको स्ट्रेटेजी के बारे में बताया था कि अगर मार्केट अपने फर्स्ट फाइव मिनट की कैंडल के हाई को या लो को ब्रेक करती है तो वो भी हमारी एक स्ट्रेटेजी होती है जिसके बेसिस पर आप अपनी एंट्री को लेकर चल सकते हैं। और उसके बाद हमने finnifty में भी आपको बता दिया था कि यहाँ पर हमारा एक पैटर्न फॉर्म हुआ था जिसको हम इवनिंग स्टार पैटर्न बोलते हैं। और उसके बेसिस पर भी आपको हमने यहाँ पर बता दिया था कि आप पुट साइड अपनी एंट्री को लेकर चल सकते हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने आज मॉर्निंग में आपको अपडेट कर दिया था कि एक ट्रेंड लाइन हमारी यहाँ पर एक चैनल फॉर्म हुआ है। अगर इसका यहाँ पर ब्रेक होगा ट्रेंड लाइन का तो आप अपनी एंट्री लेकर चल सकते हैं। तो यहाँ से भी अगर आप देखें तो थर्टी पॉइंट्स हमारी यहाँ से finnifty डाउन आई थी।
और आपको हमने ये चीज़ मॉर्निंग में ही बता दिया था कि अगर अठारह आठ सौ का लेवल ब्रेक हुआ तो मार्केट में हमारी सेलिंग आएगी। ये हमने आपको टेन ए एम पर ही हमने आपको ये बता दिया था। और इस लेवल के अगर अपसाइड मार्केट रही है, कैंडल हमारी सस्टेन हुई तो हमारी कॉल साइड एंट्री बनेगी। तो आप यहाँ पर देख ही सकते हैं कि आज मार्केट ने इसके बाद यानी जब हमारा अठारह आठ सौ का लेवल हमारा ब्रेक हुआ था उसके बाद मार्केट हमारी ऑलमोस्ट 130 पॉइंट्स यहाँ से डाउन साइड आई थी सेकंड सेशन के बाद। और यहाँ पर हमने आपको ये बता दिया था कि पहले तो मॉर्निंग में ही हमें एक कॉल साइड एंट्री बनी थी और क्योंकि अठारह आठ सौ तक मार्केट ने उसके लेवल को ब्रेक नहीं किया था तो हमने आपको इसके बेसिस पर अपनी एक यहाँ पर कॉल दी थी finnifty की ही अठारह आठ सौ की कॉल, और वो हमने आपको 70 पर यहाँ बताई थी। और 70 के बाद अगर आप यहाँ देखें तो वो हमारी 92 तक यहाँ पर मार्केट ने हाई लगाया था। तो उसमें भी हमारा जो पैटर्न बना था वो हमारा मॉर्निंग स्टार का पैटर्न था। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिस पैटर्न के बेसिस पर हमने आपको बताया था वो ये पैटर्न था। यही पैटर्न हमारा nifty में, banknifty में और finnifty में, तीनों में ही यही हमारा पैटर्न यहाँ पर फॉर्म हुआ था। और फिर से अगर बात करें तो हमने यहाँ पर आपको ये बता दिया था कि nifty ने भी हमारी एक पिन बार कैंडल के बारे में बताया, क्योंकि लास्ट अपने थ्री वीडियोस में हम आपको बता रहे हैं इस पिन बार के कैंडल के बारे में। अगर ये सपोर्ट पर हमारी बनती है यानी डिमांड जोन पर अगर ये बनती है तो यहाँ से भी आप अपनी कॉल साइड एंट्री को लेकर चल सकते हैं। तो यानी जो कुछ भी मार्केट में बन रहा होता है वो हम आपको अपडेट कर देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्केट ने यानी finnifty ने हमारी अठारह साढ़े आठ सौ के बीच में और अठारह आठ सौ अस्सी के बीच में काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेट मार्केट रही थी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने ये आपको यहाँ पर भी बताया था कि nifty में ये हमारा डब्ल्यू पैटर्न फॉर्म हुआ है। और यहाँ पर देखें तो ये हमने एम पैटर्न आपको बता दिया था जहाँ से मार्केट में हमारी काफ़ी ज़्यादा सेलिंग आई थी, तो हमारा फाइव मिनट में एम पैटर्न बना हुआ था और वहाँ से उसके नेक लाइन ब्रेक होने पर हमने आपको बताया था कि आपको एंट्री लेनी है। तो यहाँ देख सकते हैं कि मार्केट पहले थर्टी पॉइंट, फिर सेवेंटी पॉइंट और देन हमारी यहाँ से फिर हंड्रेड पॉइंट और उसके बाद से मार्केट में हमारी यहाँ से वन थर्टी पॉइंट मार्केट हमारी आई थी, यानी अठारह आठ सौ अस्सी का जो लेवल ब्रेक हुआ था उसके बाद मार्केट ने 80 पॉइंट्स यहाँ से डाउन आई है। और उसके बाद हमने आखिर में आपको बताया था कि जो nifty में है वो बुलिश हैरामी पैटर्न बना हुआ है 15 मिनट में, और उसके बाद भी अगर यहाँ पर बात करें तो मार्केट हमारी 40 पॉइंट अप गई थी। तो यानी जो कुछ भी मार्केट आवर्स के दौरान बनता है वो हम आपको अपने telegram channel पर अपडेट कर देते हैं। तो आप भी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
वन डे के टाइम फ्रेम की बात करें तो हमने कल आपको ये बता दिया था कि मार्केट जो है हमारी इतनी ज़्यादा बुलिश होने के बाद
मार्केट में हमने आपको लास्ट अपने थर्सडे को ही बता दिया था कि मार्केट में अब थोड़ी सी यहाँ से सेलिंग आ सकती है, यानी जिन्होंने यहाँ से अपनी ट्रेड को लेकर चल रहे थे अब वो यहाँ पे प्रॉफिट बुक करेंगे। तो ये हमने आपको बता दिया था। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं कि टू डेज़ से मार्केट में हमारी यहाँ से सेलिंग नज़र आ रही है। अब बात करते हैं मेन इंपॉर्टेंट लेवल की। अगर मार्केट में कल को इस लेवल का ब्रेक होता है और ये लेवल है हमारा यहाँ पर 18,650 का, अगर कल को मार्केट में इस लेवल का ब्रेक होता है देन हमें मार्केट में फिर बहुत ज़्यादा सेलिंग नज़र आएगी। आप इस चीज़ को अच्छे से ध्यान से समझ के रखिएगा, क्योंकि फिर से हमारा ये जो ये पैटर्न है सेलिंग पैटर्न, फिर हमारा यहाँ पर ये एक्टिव हो जाएगा। तो आपको ये चीज़ कल को ध्यान रखनी है। अगर 650 का लेवल ब्रेक हुआ तो आप अपनी पुट साइड की पोजीशन को बनाकर चल सकते हैं। अगर मार्केट में यहीं से कोई पैटर्न हमारा फॉर्म हुआ, यानी पिन बार कैंडल या हैमर पैटर्न बना, तो फिर से मार्केट में हमारी हमें एक बुलिश मूवमेंट हमें फिर से नज़र आ सकता है। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि कल के लिए हमारे कौन से इंपॉर्टेंट लेवल होंगे जो आपके लिए रजिस्टेंस और सपोर्ट की तरह एक्ट करेंगे।
सबसे पहले हम अपने रजिस्टेंस के लेवल के बारे में बात करते हैं। तो हमारे लिए जो कल को फर्स्ट रजिस्टेंस रहने वाला है वो है हमारा 18,821 का लेवल। ये आपके लिए कल को मेन रजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा फर्स्ट लेवल। ये जो नेक्स्ट रजिस्टेंस रहने वाला है वो है हमारा 18,862, 862 का लेवल। ये रहा हमारा 62 का लेवल, पास ही है बट इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा रजिस्टेंस रहेगा वो होगा हमारा 18,896 का। आ, ये लेवल भी हमारे लिए कल को मेन रजिस्टेंस की तरह ही एक्ट करेगा, 96 का लेवल। और उसके बाद जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट लेवल है वो है हमारा 18,970 का लेवल। ये आपके लिए कल को मेन रजिस्टेंस की तरह एक्ट करेंगे। देन अब बात करते हैं अपने सपोर्ट की। तो सबसे पहले जो आपके लिए मेन सपोर्ट रहेगा वो होगा आपका 18,762 का लेवल, 762 62 का लेवल। ये आपके लिए कल को फिर मेन सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। और देन हमारे लिए जो मेन इंपॉर्टेंट सपोर्ट होने वाला है वो है हमारा 18,724 का, क्योंकि आज भी मार्केट ने इन लेवल्स की बहुत ज़्यादा ही रिस्पेक्ट की थी, तो कल के लिए आपके ये लेवल्स भी इम्पॉर्टेंट रहेंगे। और उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा लेवल है वो है हमारा 18,663 का लेवल। ये हमने कल भी आपको बताया था, तो कल के लिए भी आपके लिए ये लेवल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सपोर्ट है। और देन हमारे लिए जो नेक्स्ट एक और सपोर्ट रहेगा वो होगा हमारा 18,596 का लेवल। ये रहा हमारा 596 का लेवल। तो ये आपके लिए रजिस्टेंस और सपोर्ट है। कल इनके बेसिस पर आप अपनी ट्रेड को लेकर चल सकते हैं। और जब इनका ब्रेक
आउट हो या ब्रेक डाउन हो तो आफ्टर रिटेस्ट फाइव मिनट में आपको जाकर देखना है, उसके बेसिस पर आप अपनी एंट्री को लेकर चल सकते हैं। वैसे तो हम मार्केट आवर्स के दौरान जो भी पैटर्न्स बनते हैं अपने telegram channel पर हम अपडेट कर कर ही देते हैं, तो आप वहाँ से भी जाकर आप कंफर्मेशन ले सकते हैं कि आपको किस तरीके से ट्रेड लेनी है। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो please subscribe my YouTube channel. Thank you.